हेलो स्टुडेंट आज हम इन्वेस्टिव नेटरी का पार्ट सेवन पढ़ाएंगे ठीक है इसके पहले हम आपको पार्ट सिक्स तक बता दिये हैं तो देखिए स्टार्ट करते हैं पार्ट इस्ट अनवेस्ट इतना एक कोल टो जीरो पूप करना है ठीक है फिर सकेंड कोस्ट्ट विस से मुझी तरी अफ्रट कोस्टें भी उसी तरह त्यक है ये तीन कोस्ट्ट सेम है ठीक है एक बताएंगे आपका सब बन जागा ठीक है तो देखिए लेचरी सपाथ भाट ह 10-z by 1 plus y into z plus 10 inverse z minus x by 1 plus z into x ठीक है और हमको प्रूब करना है 0 तो इस तरह का कुछ formula है देखे 10 inverse x minus 10 inverse y का formula होता है 10 inverse x minus y by 1 plus x into y formula इसका यह होता है और इसका formula क्या होता है तो एगर ऐसा आजा तो उसके जगह पर हम यह लिख सकते हैं तो यहां पर मैसा यही है कि 10 inverse x minus y by 1 plus xy और इस पूरे के जगह हम क्या लिख सकते हैं 10 inverse x minus 10 inverse y तो मिआ पर लिख दिये 10 inverse x minus 10 inverse y plus यह वी उससी तरिका से 10 inverse X minus Y by 1 plus X into Y का form है तो यहाँ भी हम क्या लिखेंगे 10 inverse Y minus 10 inverse Z फिर प्लेस यहाँ भी उसी form का है 10 inverse Z X minus Y by 1 plus X Y उसी form का है तो म क्या लिखेंगे यहाँ पे 10 inverse Z minus 10 inverse X ठीक है अब देखिया plus 10 inverse X minus 10 inverse X कर गया माइनस टेंबरस वाई प्लस टेंबरस य कड़ गया मैस तो इसे आप देखेंक बनेगा जैसे में यहाँ पर 10 इंबरस एक यूब लगाना मानस टेंबरस ब्लस टेंबरस बिक्यूब मानजे से तरीका से तरह हो घट जाएं जातन हैं ठ्रविक्ते हैं जुजिक है यृक्षा निज यर माँकज दो तो पहले लिए निम्ह contributor उन्प के साइब कर देते हैं तो उसी त्रीकास अगर हम cotton बर्स को 10 में चेंज करें तो क्या होगा ये वला पार्ट उपर ये वपाट नीच में-गार 1 प्लस xy नीचे प्लस 10 inverse वाई मैंने जैड ऊपर और वन प्लस वाई जैड नीचे प्लस पॉट इंबर से सको टेन इन वर्ष में चैंज करते हैं टेन इन वर्ष जैड निचे प्लस जैड बाइंग फिर वही फिरुमुला लागा दें सेम कुस्चन बन गया ठीक है आप बना सकते हैं इन फोर में हम बता नहीं हरें यह आप फाइब में बताए ठीके तु Option फोर में हो गया था इसलिए यहां पर मिश्टिक हो लिए थीक्ति का आप लिजेक बनाला लग आcio तो नोट कर लिजिए सको देखें प्रूब करना है फ्रस्ट एक्स के क्वल टो होना चाहिए सकेंड यह होना चाहिए फट्ट टैनिन वर्स एक्स अचीए तो फ्रेस्ट नमर में आते हैं पहले है लहीं सपार्ट साइन कोट इंबर्स टैन समसिंद और एक्स अगर्ण टू हमको एक्स लाना ठीक है तो हम बताए है कि जैसे यह साइन है तो यह टूटल क्या आ ओगा ठीटा तो आपको यह कुषेजन आगे से नहीं आपको पीछे से देखना है तो देखें बहार यहां पे क इसको देखते हैं तो यहाँ पे तैन है तो अंदर क्या होना चाहिए तो हम क्या करतेैं तो हम क्या करते हैं पहले साइन वही रहेगा cot inverse बी वही रहेगा 10 बी वही रहेगा हम करने के आजाने cos inverse x को 10 में change करने जा रह cela क्योंकि बाहर में 10 तो अंदर 10 चाहिए तो 10 inverse changing करने जा रहे अब यहाँ पे x है तो यहाँ पे क्या होगा तो हम बता चुकए है कि जैसे यहाँ पे cos सिनुस अंबर्स एसके नीचे कुछ नना तो अगर कहीं कि ये वी है क्या क्या लागा its तो 아직 कमान अगर हम निकाले तो क्या जाएगा स्क्वाइर वे स्क्वाइर मैंनेस बीज का मान यहाँ पर क्या हो गया कवन वन का स्क्वार रवन वी कमान कामान यह लगा णिश्वेर के यहां पर फर्मूला लगा सकते हैं यह 10 inverse x equal to x होता है ये 10 ये 10 inverse और ये total आपका क्या है एक से तो टेंट 10 inverse x equal to x by x ठीक है जस्ट इसी के जैसा आप क्या करना है कि ये साइन यहाँ पर कॉट है हम ऐसा करते हैं कि बाहर में साइन था अंदर हम क्या बना लेते हैं साइन तो अब दिए पिए कार्ट में क्या होता है कि वी स्नौ अर्वी क्या है यह घॉच होगा त हमको निकालना क्या पठेगा ऋ तो एच अगर निकालना चाहिए तो क्या दूडता है breeds में और और रि tampon यह जो जाएगा यह बीर टंद लिम क्होंद टो एक सबक्रम बूकर्इब बहुत वां का वन पर शुझावित शुर्ड मालता है शाइं इस साइऩन में इस में चाइन भरस निटे निटा टो और Ska value 1 वन गएं सांई इंबर्स ठीक है तो नीचे वन नहीं भी रहागा तो कोई फ़र्क पढ़ने वाला नहीं है तो साइन S姐ंबर्स X एक्वल्ट्र टु एक्स वो गया प्रवक तो इसी के जैसा आपका question number तू भी बनेगा ठीक है तो यह अप ले जागा हम कोस्टन नमबर ठड़ में आते हैं ठीक है नोट कर लिए इसको इसे देखें क्लास 10 का फर्मूला Trigon Metric का Sin²θ प्लस Cos²θ का अमान कितना होता था 1 तो अगर हम इसे बोले कि Sin²θ गा वहल्यू क्या होगा तो 1-cos²θ और अगर हम बोले कि Cos²θ का वहल्यू क्या होगा तो 1-sin²θ अगर हम Sin²θ बोल दे तो इसी बेश से देखिए किसके आगे में 1 है और उसके बाद माइनस ठीक है तो यहाँ पर एक्स है वहाँ पर क्या दिख रहा है एक्स के जगा यह तो कॉस्टीटा बैठा सकते हैं यह तो एक्स के जगा साइन ठीटा बैठा सकते हैं ताकि वह एक फरूला बन जाए वन मैनस कॉस्टीटा रहेगा तो हम साइन ठीटा लिख सकते हैं तो अगर हम यहाँ पर जैसे हम साइन ठीटा पूट किये तो वन मैनस अजसी तरिका से जानते कि exact squared theta minus 10 square theta equal to one होता है तो अगर हम करदे कि exact square theta का value क्या होगा तो one plus, अगर करदें एक quasi theta minus 1, ठीक है फिर एक यह जानते ही कि कौसेग Сक्वाय श्क्य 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 श श्क्य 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 का बclay तो अगर कॉसेग स्क्य क्यख़ है टरना सी तरीका सा अगर में यहां पे स्क्राइटा दें यह रूट में चले जागा यहां से स्क्राइटा दें यह रूट में चला जागा यहां से स्क्राइटा दें यह रूट में चला जागा यहां से अगर हम स्क्राइटा दें यह रूट में चला जागा ठीक है अब यह देखिए कि वन प्लेस टैन स्कॉर ठीटा और यहां पर वन प्लेस कॉट इसकॉर ठीटा यह और यह वाला ठीक है वन के बाद प्लेस है वन के बाद प्लेस है तो अगर वन के बाद प्लेस है है तो एक्स के जगह क्या पूट करना है टैन या कॉट क्योंकि अगर हम टैन पूट करेंगे त तो फिर्मूला बन जाएगा अगर हम कौट पूट करेंगे तो फिर्मूला बन जाएगा ठीग के लगी तो फॉत कीन तो फिर्मूला थिटा का रूट अन्डर जिसको कॉशिक ठीटा लिख सकते हैं ठीग है तो अब यह देखें रूट इंडर एक सब्स्कार मैनेस वन तो पूट एक सुवार रहेगा तो आस नहीं पर एकस हुट करेंगे यह हो सकता कि एक कॉसेख फिटा हो सकता वहां पर कॉसेख फूट कर सकते इस नहीं पे टीक है और रूट अंडर वान मैनस एक एक कोस्ट टू कर ना यह क्यों करना है अगर यहां पे 1-2 थिटा है तो फर्मुला 2 सबस्क्राइब का टो मतलए कि अगर यहांपर यहां पर पूटकी एं आथ ठीक है अब सेम इसी के जैसा जैसे यहां पर और तिक अर्वन की तरह यहां पर यहां पर देखिए इसमें जहाँ पे वन है वहाँ पे क्या दिख रहा है एस्क्वार एक्स स्क्वार मैनस जहाँ पे वहाँ पे एस्क्वार दिख रहा है तो करना वही काम है जो पहले कर रहे थे पहले एक्स के जगा सेख ठीटा पूट करना है लेकिन यहाँ पर एक्स के जगा एक सेख ठीटा इसको आपने निए पताते हैं यहां पे नोट कर लिजए आगे में इसको टहते हैं। कि फरूमुला का कंडिशन है ठीक है जैसे अगर हम बोल देखी one plus कि sign two theta ध्यान में रखेंगा इसे भी ज्यादा होता है one plus sign two theta इसको हम क्या लिख सकते हैं तो देखें sign two theta इसका फरूमुला हम जान रहे हैं कि two sign theta इन्टू क्या होता है aí इस प्लेस आगे में बच गया one तो वन को हम ऐसा लिख सकते x square theta plus sin square theta ठीक ऐसा लिखने से क्या होगा यह तो आपका value one है ठीक है और two sin theta into cos theta value sin theta तो कहने कला इस से यह फर्मुला बन जाता कि cos a square plus b square plus two into a into b a plus b का using classic handout सेम यहीं alny स्पार्टा आगर मैन्स में रता तो च्या करते हैं वहीं चीछ करतें जो आभी की ओन क्या लिखते कोश स्कार टिटा प्लस सै इआए स्कार थिटा फ्लस साइन 2 theta, 2 sind theta into cos theta, यहa laogen aí, तो a squared plus b squared minus 2ab, a minus b ka whole square, ठीक है, तो कहीं पर एकर one plus sine 2 theta दिखे तो हम directly यहे लगा सकते, यहा पर one minus sine 2 theta दिखे तो यह ळगा सकते, अगर डिरेक्ट नहीं लगाना है, तो आप इस तरह भी करके लगा सकते हैं, ठीक है, तो यह condition हो गया, और इसी में अगर one plus sign two theta नहीं देखे अगर one plus sign theta दे ठीक है तो हम क्या कर सकते हैं तो sign theta यहाँ पे sign two theta था तो हम class 11 में कुछ फरूला पढ़े थे कि sign theta two theta गभले होता two sign theta into cos theta तो अगर हम sign theta का बात कहें तो क्या हो जागा two sign अंतर सिर्फ क्या होगा यह 2 theta था तो यहाँ पर 2 theta का आधा theta angle बना तो theta है तो theta का आधा angle, theta by 2 cos theta by 2, ठीक है? तो यहाँ पर करना वही काम है जो पहले कर रहे है, sin theta का formula 2 sin theta into cos theta होता था, ठीक है? सब्सक्राइब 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 लेकिन अगर हम ऐसा लिख दे तो फरूमला तो बन नहीं पर आगा क्योंकि यह यह सब्सक्राइब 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 व्यूबॉफ और ऐसा करने से यह कि ऐसा बदल जागा क्योंकि जानते जब साइनि स्काइट थीटा प्लस कॉस्का थीटा थीटा बैल्वन होता हुटा तो हम सांई स्कॉडट थीटा बटेक्ट कर दे तो भी तो इसका वेल्वन ही होगा ठीक है तो अगर वन प्लस साइन ठीटा हो तो उसको हम इस कंडिशन में लिख सकते हैं अब कुछ आते हैं टैन के फॉर्म में देखिए 1 प्लस 10 ठीटा बाइ 1 मैनस 10 ठीटा रहे ठीक है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं देखिए सबसे पहले आपको 10 A प्लस B का फॉर्मला याद होगा यह सब ध्यान में रखिएगा बहुत ज्यादा यूज़ता है यह सबका 10 A प्लस B का फॉर्मला 10 A प्लस 10 B by 1 मैनस 10 A इंटू 10 B ठीक है तो देखिए इस पूरे फॉर्म को इस फॉर्मला का फॉर्म बनाते हैं तो देखिए यहाँ पे 10 A होना चाहिए लेकिन 1 देख रहा है तो हम इसको 10 A बनाते हैं कैसे बनाइए तो 1 को 10 45 लिख सकते हैं 10 प्लस 10 पाई फॉर्मला प्लस 10 प्लस 10 प्लस 10 बाइए यहाँ प के अगर हम यहाँ पर लिख दें तो यहाँ पर आपका फर्मला फिरम नहीं बनेगा इसलिए वन के जग़र वन ही रने दिये माइनस अब क्या चाहिए टैने इंटू टैने का लगए यह वहाला यह यह पर यह लेखेंगे आपका हो जाएगा 10A प्लस 10B बटे वन मैनस 10 इंटू 10B तो हम इसको क्या ले सकते हैं 10A प्लस ठीक है अब इसी तरिका से अगर माल लेजे कि उपर में मैनस रहता नीचे प्लस रहता तो 10A मैनस बी पे चलते ठीक है एक और देख लेज़े अगर आपका एक cos cos x मैनस sin x by cos x प्लस sin x ठीक है इसको simplest करके हमको लेखना है तो क्या लेखेंगा सबसे पहले यह cos वाला पार्टकॉम 10 के फॉर्म में चैंज करता है 10 के फॉर्म में कैसे चैंज कर सकते है जैसे sin के नीचे cos आगा तो वो क्या बन जाता है 10 तो हम ऐसा करते हैं इसमें cos x से डिवाइड दे दे दिया और cos x से denominator में भी डिवाइड दे दिया ठीक है तो अब क्या करें cos cos के साथ जागा कट के 1 sin के साथ जागा cos यह आपका बन जागा 10 उसी फॉर्म का बन गया अब उपर में अगर माइनस है तो 10 a-b का फर्मॉला याद रखना है मैं देखें वन है हमको इस चीज़को इस फॉर्म में बनाना है ठीक है तो पहले क्यों आचाहिए 10 यह पर तैन नहीं लाना तो वन को क्या लख सकते हैं 10 पैता लेश कियों किश्का मान बन होता है मैनस क्या चाहिए 10 भी मैनस है 10 बीमना टैन भी का का हम 10x कर रहा है U by one. On है यहांपे हम one लिख दिये. Plus tenE into tenB. तो आपका ये tenA होता हाँ ये tenB होता है तो यहांपे क्या हो जगा गाँगा? का काम 1045 करेगा इंटू 10B 10B का काम अपका 10X करेगा यह वाला ठीक है अब देख लिए मिला के 1045 का भेली 1 10X का 10X 1 का 1 प्लस का प्लस 1045 का भेली 1 और 1 को जब हम 10X से गुना करते हैं तो क्या होता है 10X ही होता है ठीक है तो यह और यह बात बराबर है इस चीज को तोड़के में इस फ़र्म का लिख लिए अब देखिए एक फर्मॉला बन रहा है टैनी मैंस 10B by 1 plus 10a into 10b, किसका फरूमला, 10a-b का फरूमला, हम यहाँ पर क्या लेकेंगे, 10a-b, ठीक है, तो इसको नोट कर लिजए, अब आगे देखतें, इस कोश्चन पर आब आपते हम, देखें, दिया हो एक 2 10 inverse, कॉसेक 10 inverse, मैनस, 10 cot inverse x, इक्वल टो, 10 inverse x, आपको प्रूब करना है, ठीक है, तो हम LHS पाट इसका ले लेते हैं, 2 10 inverse, कॉसेक, बहुत इंपर्टेंट कॉस्चन है, कॉसेक, 10 inverse x, मैनस 10, cot inverse x, 2 10 inverse, कॉसेक, अब देखें, बहार में कॉसेक, लेकिन यहाँ पर क्या दिखेंगे, अंदर में 10, तो हम 10 inverse को कॉसेक इंपर्टेंट में हम चेंज कर लेते हैं, तो चेंज कर लेते हैं, कॉसेक इंपर्स, क्या बन जाएगा, देखें, 10 inverse x है, ठीक है, इसके नीचे कुछ नहीं तो 1, p का मान 1, b का मान, sorry, p का मान x, b का मान 1, x लिख दिए, minus, यहाँ पर 10, बाहर में 10, तो अंदर 10 जाएए, तो कॉट को 10 में बनाने का सरल तरीका है, क्या है, तो कॉट inverse x, को हम क्या लिख सकते, 10 inverse, ज़स्ट उल्टा कर देते हैं, ठीक है, तो 10 inverse, x से तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर, 1 by x हो जाएगा, ठीक है, अब देखें, 2, 10 inverse, कॉसेक, कॉसेक, inverse x, equal to x होता है, 10, 10 inverse x, equal to x होता है, 1 by x लिख दिए, LCM के तो x, x स्कार प्लस 1, यहाँ तक तो सब कर लेगा, ठीक है, लेकिन इसके बाद करना क्या है, कैसे हम solution करेंगे इसका, तो यह देखना है, root अंडर x स्कार प्लस 1, और हम बताए हैं, कि अगर root अंडर x स्कार प्लस 1 रहेगा, तो x के जगा क्या पुट कर सकते हैं, ठीक है, तो देखें, जैसे हम बताए थे, सेक स्कार थिटा, minus 10 स्कार थिटा, equal to, क्या होता है, 1 होता है, तो सेक स्कार थिटा, equal to, क्या, 1 प्लस 10 स्कार थिटा, तो condition हम लिखा चुके हैं, कि x के जगा हम क्या पुट कर सकते हैं, 10 थिटा, यह तो कॉट थिटा, पुट कर सकते हैं, कंडिशन आप देख लिजेगा, ठीक है, और हम जैसे कंडिशन बनाए, उस तरीका से आप भी बना लिजेगा, ताक कि आपको भी कंडिशन याद रहें, हम को मरले कि वो याद नहीं करने का जुरत पड़ेगा, कि हम जाके 12 उल्टा के देखेंगे, क्या है, नहीं, आपको कंसेप्ट के लिए रहे, याद रहेगा, ठीक है, तो X के जगा होगा, 10 टीटा या, कोट टीटा हम पूट कर सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे हम पूट करते हैं, पूट एक्स बराबर 10 ठीटा अगर एक्स के जग़ा 10 ठीटा पूट की है तो 10 को जब इधर करें तो 10 इंबर्स होगा तो यहां पर हम क्या लिख सकते 10 इंबर्स X इक्वल तो यहां आपका क्या बन गया ठीटा ठीक है अब देखिए यहां 2 10 इंबर्स रूट अंडर जहां पर X है वहां पर हम क्या लिख सकते 10 ठीटा तो X का स्कॉयर है कहने का मुलग क्या 10 का स्कॉयर ठीटा प्लस 1 लास्ट में क्या है रूट से बाहर माइनस 1 बाइ X और X के जब फिर से हम क्या लिखेंगे 10 ठीटा 2 10 इंबर्स अब देखिए 1 प्लस 10 स्कॉयर ठीटा का फर्मुला सेक स्कॉयर ठीटा सेक स्कॉयर ठीटा प्लस 10 स्कॉयर ठीटा का मान स्वरी 1 होता है तो अगर हम सेक स्कॉयर ठीटा का बात बोलें तो 1 प्लस 10 square theta और square इधर जागत क्या हो रूट अंडर that means root के अंदर 1 plus 10 square theta क्या लिख सकते हैं 6 theta root के अंदर 1 plus 10 square theta इसको हम क्या लिख सकते हैं 6 theta minus 1 और नीचे 10 theta ठीक आप सको simplest form एक लेते हैं class 10 में भी इस तरह simplest form एक क्या अट करते थे जिस सेक को क्या लिख सकते है cos 10 को क्या लिख सकते है sin by cos 210 inverse सेक को लिख देते है 1 by cos theta minus 1 10 को लिख देते है sin theta by cos theta इसके नीचे कुछ नहीं तो 1 210 inverse LCM करिए cos theta यहाँ आपका 1 minus cos theta ठीक है और यहाँ आपका sin theta by cos theta cos theta cos theta cancel 210 inverse बच गया 1 minus cos theta by sin theta अब यहाँ पर भी आपको दिमाग लाना पड़े है करना क्या है तो 1 minus cos theta का फर्मूला जैसे 1 minus cos 2 theta का फर्मूला 2 sin square theta है तो अगर यहाँ पर 2 हटा दिया जाए ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा बटे theta by 2 हो जाएगा ठीक जैसे 1 plus cos 2 theta का फर्मूला 2 sin cos का theta है तो अगर यहाँ से 2 हटा देंगे तो फर्मूला में theta by 2 हो जाएगा ठीक है तो 1 minus cos theta का फर्मूला हम क्या लगा सकते 2 sin square theta by 2 2 tan inverse 1 minus cos 2 theta तो 2 sin square theta by 2 नीचे तो sin theta है अगर हम sin theta लिखें तो कटेगा नहीं क्योंकि यह sin theta है तो यह sin theta by 2 है कटेगा नहीं cos theta तो अगर हम यहाँ से 2 हटा दें तो क्या होगा इसके एंगल में theta by 2 यहाँ भी क्या हो जाएगा theta by 2 तो sin theta का फर्मूला 2 sin theta by 2 cos theta into cos theta by 2 तो sin theta by 2 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 ठीक है तो आपका यह sin यह sin cancel वह एक 2 और एक 2 यहाँ पर cancel हो गया ठीक है तो क्या बचा 2 10 inverse sin theta उपर में एक बचा नीचे एक cos theta sin theta by cos theta 10 theta by 2 अब देखे 2 10 inverse 10 theta equal to theta theta by 2 कर रहा है 2 to cancel theta का value यहाँ पर हम क्या लिखेते हैं 10 inverse x तो यहाँ पर theta क्या हम क्या लिख सकते 10 inverse x ठीक है हो गया प्रूब यह इन प्रूब्ट करना रहा इसको नोट कर लीजे और वीडियो को like share और subscribe कर दिएगा ठीक है यदि पसंद आये तो कि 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 कर दो कि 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 कि